Hello as parents, welcome to the selection classes तो यदि दोस्तों आप भी UPSC 2024 या फिर UPSC Prelims 2024 को टारगेट कर रहे हैं उसके बाद दोस्तों मेंस की ब्यारी आईगी तो आज मैं दोस्तों आपको बताने वाला हूँ कि C-set जो है उसका paper 2 जिसको बोलते हैं उसको prepare करने का या उसको start करने का right time क्या है अब दोस्तों यदि मैं right time की बात करूँ तो as you know कि जो exam है वो दिन बदिन competitive होता ही जा रहा है कोई भी exam की मैं बात करूँ even for the one day examination the competition level is increasing on a daily basis weekend से बिकॉस अच्छे बच्चे भी competition में आ रहे हैं जो बच्चे दो तीन साल से तैयारी कर रहे हैं वो भी already अब पक चुके हैं अच्छे हो चुके हैं तो they are also in the race तो उन सबसे combat करने के लिए what is the best way and how you have to prepare for the C-set actually बिकॉस अक्सर जो बच्चे का GS1 का पेपर अच्छा हो जा रहा है बिकॉस history वो पी जाता है गोट के geography, quality मतलब बो उसको समझ जाता है लेकिन C-set में जो एक important जो parameter that is mathematics कहीं न कहीं बहुत सारे बच्चों का वो loophole होता है या फिर reasoning में या फिर जो उसमें interpersonal skills होती है उन समय कहीं न कहीं जो है उतना मन नहीं लगाता बच्चा बिकॉस वो qualifying nature का paper होता है तो बच्चा सोचता है कि last में पढ़ लेंगे यार अभी तो time है बहले जो main subject है जो कि GS1 के हैं उनको हम time देते हैं बड़ दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि मैं right time के में बात कर रहा था actually आपको अच्छी चीजों को शुरू करने के लिए कोई समय सही नहीं होता है आप किसी भी समय से दोस्तों अच्छी चीजों को शुरू कर सकते हैं खासकर दोस्तों यदि बात आपके career की है तो I believe कि आ आप ही अपने career को लेके उतना ही serious होंगे जितना मैं आपको बता रहा हूँ कि भाईया अभी से पढ़ना शुरू कर दो even for the CSET CSET के लिए दोस्तों मैंने बहुत सारे जो content है वो upload किया हुआ है आप उस content को देख सकते हैं and even मैं अभी नया content फिर से upload करने वाला हूँ और बिलको शुरू से दोस्तों percentage से मैं शुरू करूँगा so that आप चीजों को बहतर तरीके से समझे मैं आपको चीजों को बहतर तरीके से समझाओं और दोस्तों आपका जो exam है उसमें आप confidence के साथ में जाए कि yes you are confident enough कि आपके जो exam में paper है जो questions है वो आप उनको solve करने के लि आगे के हैं तो 6-7 महीने हैं दोस्तों exam में बड़ आपको 6-7 महीने ही दोस्तों पढ़ना है CZ को because last time मही में paper हुआ था तो 12 महीने करते करते 6 तो निकल गए अब 6 जो महीने आने वाले दोस्तों यह बहुत crucial है because आप किसी subject को जितना time देंगे उतनी ही efficiency दोस्तों आपकी उस comment के आज से ही अपना जो एक schedule है उसमें CSET का भी आदा गंटा या फिर 45 मिनट दोस्तों जोड़ लो because that will going to help you a lot बाद में ऐसा नहीं हो कि और अफिस सटन में यह बहुत pressure आ गया कि हमको GS का भी subject उतना प्रिपेर नहीं हुआ या CSET और तेयरी करना पड़ेगा तो आप important hack बताता हूं उसके super tricks बताता हूं जिससे कि exam में दोस्तों पहले भी पिछले साल भी आप देखोगे तो जो जो मैंने shots upload करे तो दोस्तों वहां से direct question पूछे गए थे तो आपको CSET के लिए कहीं कुछ करने की जरूवत नहीं है आप selection classes को follow कर सकते हैं यदि आपका मन है मन कह है मैं तो बोलू हुआ कर लीजे because dedicatedly हम लोग काम करें CSET के ऊपर UPSC हो या फिर UBPSC हो और या फिर other state PCI exam हो आप किसी भी exam के preparation करते हैं जहां पर state PCI से के मात करूं CSET कदी पूछा जाता है math पूछा जाता है reasoning पूछा जाता है तो you can rely on us definitely you'll be helpful और आपको बहुत फाइदा हो होगा fruitful होगा अपके लिए यह decision है हमारे साथ रहने का हमको जुडने का और दोस्तों daily यहां पे current phase की भी classes चल रही है और आने वाले टाइम में दोस्तों हम लोग weekly news और country news और daily चर्चा मतलब बहुत सारी चीजें आपको free में provide करने वाले we are not not asking any means amount के भी आप हमको ऐसे course purchase कर अब फिलाल कुछ नहीं है सिर्फ और सिर्फ दोस्तों आपको मेरे साथ में जुडना है free में जो चीजें से खाई जा रही है हाला कि free की चीजों का कोई उतना valuation आज के टाइम में नहीं रकरता लोग तो पागल सला क्यों पढ़ारा बट दोस्तों ऐसा नहीं है मेरा सिर्फ पर सिर्फ मोटीव यह है कि मैं आपके बीच में अपनी जगा बनाना चाहता हूं that is the reality ठीक है तो उसके लिए दोस्तों मैं मैंनत करने के लो ready हूँ तो आपको भी दोस्तों मैनत करनी चाहिए definitely और यदि आप मेरे साथ मैनत करना चाहते हैं तो आप selection classes को join कर लिजिए follow कर ल दोस्तों अगर आपको लग रहा है कि नौंबर के बाद थोड़ा सा टाइम बचेगा बहुत मुश्किल हो जाएगा आप इतना कर सकते हैं यदि आपको करने ही क्या जो देवाली है उसके बाद दोस्तों आप अपना C-set के लिए अच्छे से प्रपिर करना शुरू कर दीज सिखा पाऊं तो इसी उम्मीद और उस्सा उमंग के साथ में कि आप अपनी प्रेपरेशन को मेरे साथ कॉंटियू करेंगे मैं आपसे बोलता हूं कि आपको प्रेपरेशन के लिए दोस्तों कहीं और जानने की जरूवत नहीं खासकर C-set की में बात करो I'm not asking for any other subject वह आप ज हैं सूपर ट्रेक्स सब दोस्तों बताऊंगे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में with more update with more study material and with more content so see you and take care and do subscribe the channel and also share the video among your friends जो की दोस्तों C-set को लेके थोड़े से serious है कि उनको लगता है कि C-set कहीं न कहीं उनका जो page है वो first round ठीक है तो उसी page को सुलजाने के लिए हम लोग मिलते हैं with new content so bye take